A very very warm welcome once again in my channel. I'm Sandeep Sharma and today again we are back into the page. Uh, <clears throat> देखिए आज हम लोग बात करेंगे टेलीस्कोप्स की। <clears throat> रे ऑप्टिक्स में हम लोग के जितने भी लेक्चर्स हैं वो माइक्रोस्कोप तक ख़त्म हो चुके हैं। अब Telescope की थोड़ी सी बात करते हैं, देखते हैं Telescope की ज़रूरत क्या है, Telescope से हम क्या करते हैं, फिर कितने प्रकार के हमारे पास डिफरेंट टेलीस्कोप्स होते हैं उसको देखेंगे हम लोग, उसके फिगर्स को देखेंगे, ray diagram को समझेंगे और फिर उसके बाद हम लोग उसके क्वेश्चंस भी करेंगे ताकि समझ सकें कि कैसे उसके फॉर्मूलेस को कैसे उसको अप्लाई किया जाता है। Okay, let's start. देखिए ऐसा है कि Telescope की ज़रूरत क्या है। सबसे पहले अगर बात करें Telescope की तो देखिए <clears throat> Telescope एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है, मैंने कहा ना माइक्रोस्कोप और Telescope की ज़रूरत वहाँ पड़ी जहाँ हमारी नेकेड आई, हमारी खाली आँखें चीज़ों को नहीं देख पाई। चीज़ों को नहीं देख पाने की दो ही वजह होती हैं बड़ी। सबसे पहली बात, या चीज़ें बहुत छोटी होती हैं या बहुत दूर होती हैं। यानी कि कुल मिला के अगर चीज़ें छोटी हैं, वास्तविक छोटी हैं, जिनको आप नेकेड आई से नहीं देख सकते, वहाँ हम लोग सिंपल माइक्रोस्कोप अगर ठीक ठाक छोटी हैं, अगर और छोटी हैं तो कंपाउंड माइक्रोस्कोप। और दूर के ऑब्जेक्ट्स जो दूर होने की वजह से छोटे हैं उसके लिए टेलीस्कोप्स। तो हम लोग बात करते हैं Telescope की। तो देखिए ऐसा है, Telescope को पहले हम लोग समझ लेते हैं किस प्रकार से इसका फिगर होता है, इसके फिगर को समझने की कोशिश करते हैं कि इसमें देखिए यहाँ भी दो लेंस होंगे हमारे, जैसे वहाँ पे हमारे माइक्रोस्कोप में दो लेंस हैं, यहाँ भी दो लेंस होंगे। वो दो लेंस में ये याद रखना, देखिए आई पीस दोनों का सेम ही होता है लगभग लगभग देखा जाए तो। हाँ, कंपाउंड माइक्रोस्कोप में जो ऑब्जेक्टिव वाला लेंस होता है वो छोटा होता है आई पीस के रिस्पेक्ट में, यहाँ आई पीस के रिस्पेक्ट में जो ऑब्जेक्टिव लेंस है वो बड़ा होता है। क्योंकि दूर के ऑब्जेक्ट्स को देख रहे हैं हम लोग, तो दूर के ऑब्जेक्ट देखने की वजह से हमारे पास हम लोग बड़े अपर्चर का लेते हैं ताकि हम दूर से आने वाली ढेर सारी लाइट को कलेक्ट कर सकें अपने लेंस में और आसानी हो सके ताकि इमेज हमारी ब्राइट बन सके। छोटा होगा तो क्योंकि दूर की ऑब्जेक्ट से लाइट आ रही है ना, तो जितना अधिक लाइट आ पाएगी, जितना बड़ा कर्वेचर, जितना बड़ा अपर्चर होगा, उससे हमारी डिसाइड होगा पाए। हम पहले इसके प्रिंसिपल एक्सिस खींच लेते हैं। इसका आई पीस हम अभी नहीं बनाएंगे, बताते हैं क्यों, ताकि हमारा फिगर आसानी से, आप इसी ढंग से बनाइएगा, आपका फिगर आसान होगा। देखिए करना क्या है, दूर से मान लेते हैं दूर में कोई ऑब्जेक्ट है, है ना, दूर में कोई ऑब्जेक्ट है इन्फिनिटी पे, उससे रेज आ रही हैं, ठीक, तो पैरेलल ही आएंगी, आपको पता है कि दूर से इन्फिनिटी से रेज आती हैं तो पैरेलल आती हैं, ठीक है। तो ये इस प्रकार से इसने कन्वर्ज किया इस प्रकार से, और दूसरी <clears throat> रे हम जरा ऑप्टिकल सेंटर से पास करा देते हैं ऐसे करते हुए। तो आपने देखा कि यहाँ पर इमेज बना दी इसने उस दूर वाले ऑब्जेक्ट की, जो भी इमेज, जो भी ये ऑब्जेक्ट था मुझे नहीं पता, बहुत दूर था।
तो यहाँ पे इमेज बना दी इसने ए बी, ठीक है। अब हमें ध्यान रखना है ये जो भी बनाएगा इमेज, चूँकि फोकस पे बनाएगा, चूँकि जो ऑब्जेक्ट है वो आपका इन्फिनिटी पे है, तो इमेज तो फोकस से बनती है, तो यानी ये लेंथ जो होगी आपकी एफ ओ हो जाएगी, फोकस ऑफ ऑब्जेक्टिव के लिए हमने लिख दिया इसको। अब हमारा आई पीस हम लोग बनाते हैं, आई पीस इसके रिस्पेक्ट में थोड़ा छोटा बनेगा और ऐसा बनाएंगे वही वाला हिसाब आई पीस के लिए, वही वाला हिसाब कि आई पीस के फोकस के अंदर ये ऑब्जेक्ट बने, ताकि इसकी फोकस के अंदर जो ऑब्जेक्ट होता है ना उसकी वर्चुअल बड़ी इमेज बनाता है वो। तो इस प्रकार से हम यहाँ पे आई पीस बना देते हैं, ठीक है। और मान लेते हैं इसका फोकस यहाँ कहीं है तो ऐसे चली गई, और दूसरी आप ऑप्टिकल सेंटर से भेज दीजिए ऐसे, ठीक है। तो इनको बैकवर्ड प्रोड्यूस करेंगे ऐसे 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 ऐसे, तो आप पाएंगे कहीं पे इस प्रकार से ऑब्जेक्ट बन जाएगा। यहाँ पे ए ये बना दिया इसने ऑब्जेक्ट, ठीक है। इसको आप ए बी नाम दे दीजिए। हम्म, यहाँ आपकी मान लेते हैं आई है, आई तक आप ले आइए, यहाँ पे ऐसे दिखा दीजिए आप, है ना। ये आपकी आई है, यहाँ आपकी आई सब चीज़ें देख रही है इस प्रकार से। तो यहाँ पे आपकी इमेज बनी, ये इमेज हम लोग डी पे बनवा रहे हैं। देखिए डी पर बनेगी नहीं तो दिखाई नहीं पड़ेगी, डी से अंदर अगर बनती है तो फिर आप साफ नहीं देख पाएंगे, डी से कम नहीं देख सकते आप। ऑब्जेक्ट हमारा इन्फिनिटी पे है, उसकी इमेज बन रही है, उसके फोकस के अंदर बन रही है। तो मान लेते हैं इसका फोकस ये है, इतनी लेंथ मान लेते हैं इसका फोकस ऑफ आई पीस है, लेकिन ऑब्जेक्ट कितनी दूरी बन रहा है, हम यहाँ पे एक सेंटर लाइन खींचे ताकि हम यहाँ से डिस्टेंस मेजर कर सकें, है ना। तो ये लेंथ जो है यू ई है, यानी कि आई पीस से ऑब्जेक्ट की दूरी, ठीक। तो अगर आई आपकी है तो आई आपकी क्या देख रही है, जो आई आपकी लेंस के थ्रू देख रही होगी, जो आपकी Telescope के थ्रू देख रही होगी, वो कितना एंगल बना रही होगी इमेज। इस इमेज को देखा जाए तो इस इमेज के लिए भी यही एंगल है, इस इमेज के लिए भी। तो यहाँ पे आप बीटा बना दीजिए, ये आई आपकी देख रही होगी with the help of the instrument. अच्छा, नॉर्मली आपकी आई क्या देख रही होगी, यहाँ पे सब हट सेटअप हटा के यहाँ आई रख दोगे तो जो एंगल इस ऑब्जेक्टिव पे बना रही होगी वही एंगल तुम्हारे आई भी बना रही होगी। भाई दूर से आने वाली रेस में कोई फ़र्क थोड़ा ना पड़ा, दूर से रेज आ रही हैं ये इस प्रकार से, तो जो एंगल अब इतनी लेंथ मैटर करती है, इतना बड़ा आपका Telescope थोड़ी ना मैटर करता, जो एंगल यहाँ बन रहा होगा वही एंगल आपके यहाँ पे बन रहा होगा, है ना। यहाँ पे जो एंगल बन रहा होगा वही, तो जो यहाँ एंगल बन रहा होगा उसको आप अल्फा कह लीजिए, यानी कि without the help of the instrument जो आपकी ऑब्जेक्ट को आप देख पा रहे हैं वह अल्फा है। समझ में आया ना। इस पूरे को सेटअप को हटा दोगे आप, अपनी आई भी रख देंगे यहाँ पे, तो अल्फा ही एंगल, जो एंगल पैरेलल आ रही है ना, इतनी दूर से आ रही है, तो जो यहाँ बनेगा वही आपकी आई पे भी बनेगा, ठीक है। यही अल्फा आप यहाँ लिख लीजिए चाहे तो, चूँकि वर्टिकली अपोजिट है, ठीक है। चूँकि अल्फा एंगल और बीटा एंगल छोटा है तो टैन अल्फा तुम्हारा अल्फा हो गया। टैन अल्फा देखोगे तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर यहाँ से देखो अल्फा, टैन अल्फा, तो ये परपेंडिकुलर हुआ, ये बेस हुई, परपेंडिकुलर हुआ ए बी और बेस कितनी हुई भाई, एफ ओ हो गई, हुई ना। और बीटा कितना हुआ, जिसको टैन बीटा कह सकते हैं, जो अल्टीमेटली बीटा होगा चूँकि एंगल छोटे हैं, बीटा कितना हो जाएगा परपेंडिकुलर, इसकी बजाय आप ये वाला ट्रायंगल ले लीजिए ताकि आपका काम आसान हो जाए, A B perpendicular upon base U E, ठीक है। बीटा बाई अल्फा करेंगे, यही आपकी मैग्नीफाइंग पावर द इंस्ट्रूमेंट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा A B by U E upon A B by F O, है ना। तो कितना हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा ए बी बी कट जाएगा, आप चाहें देख लीजिए, ऐसे लिख लीजिए A B upon U E into F O upon A B, ये कट गया तो आपका आ गया F O upon F E, F O upon U E, ठीक है। विथ साइन भी हम लोग कर लेते हैं। अब चूंकि ए बी ए बी दोनों कट ही गया, उसके चक्कर छोड़ो, तो एफ ओ बचा आपके पास। एफ ओ का साइन देखिए, एफ ओ इस लेंस के रिस्पेक्ट में है तो राइट में है पॉजिटिव, और यू ई जो है इस लेंस के रिस्पेक्ट में है तो लेफ्ट में है, है ना, यू ई, तो इसको नेगेटिव। तो ये आपका मैग्नीफाइंग पावर का फॉर्मूला आ गया F O by U E. ये बात समझ में आई आपको? अब, अब आगे देखो, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आपने जो ये इमेज बनाई होती अपनी डिस्टेंट ऑब्जेक्ट की, अगर वो इसके फोकस पे ही बना दी होती तो आपकी आई बहुत आसानी से उसको देख लेती, आई पर जोर नहीं पड़ता, कोई स्ट्रेन नहीं पड़ता। इस प्रकार के एडजस्टमेंट को हम लोग क्या कहते हैं, नॉर्मल एडजस्टमेंट या seeing with a relaxed eye. याद रखिएगा, नॉर्मल एडजस्टमेंट का भी फिगर बना देते हैं, उसमें कुछ नहीं है। नॉर्मल एडजस्टमेंट में बस क्या हो रहा है, आपकी इमेज फाइनली इसके फोकस पे बन रही है, है ना। यानी आप फिर जल्दी से बनाते हैं, ये देखिए, ए हमने प्रिंसिपल एक्सिस खींची, डिस्टेंस से ऑब्जेक्ट से आ रही है, मान लेते हैं ये आई चली गई, एक आप प्रिंसिपल एक्सिस से भेज दी, सॉरी ऑप्टिकल सेंटर से भेज दीजिए, ये पहुंची, यहाँ जो इमेज बनी है अब की बार वो आई पीस के फोकस पे ही बन जाए। मान लेते हैं आई पीस का फोकस है, ये लेंथ ऑब्जेक्टिव का फोकस होगा और ये लेंथ अब की बार आपने आई पीस के फोकस पे ही बनवा दी इसको, ठीक है, ये आपका एफ ई है। तो अगर एफ फोकस पे ऑब्जेक्ट होगा तो उसकी इमेज तो इन्फिनिटी बनती है, ठीक है। इस प्रकार से ऑप्टिकल सेंटर से ऐसे भेज दीजिए और ऐसे भेज दीजिए, ठीक। तो देखिए ये कहाँ पे बनेगी इमेज, इन्फिनिटी बनेगी। अगर यहाँ आपकी आई रखी है तो ऐसे आप आई बना सकते हैं अपनी, है ना, इस प्रकार से ऐसे आई बना दीजिए, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कहाँ इमेज बन रही है, एट इन्फिनिटी बन रही है। बस फ़र्क केवल ये हो जाएगा इस फॉर्मूले में, यहाँ पे मैग्नीफाइंग पावर जो आएगी वो minus F O upon U E की जगह आप एफ ई कर दीजिए, क्योंकि एफ ई पे बन रही है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये नॉर्मल एडजस्टमेंट के लिए है। नॉर्मल एडजस्टमेंट, नॉर्मल एडजस्टमेंट मतलब कि इमेज फॉर्म्ड एट इन्फिनिटी या इमेज फॉर्म्ड एट इन्फिनिटी, इसी को नॉर्मल एडजस्टमेंट कहते हैं, ठीक है। जब इन्फिनिटी बनती है ताकि हम अपनी, अ, इमेज को जो है रिलैक्स्ड आई के साथ देख सकें, रिलैक्स्ड आई का भी ये पोजीशन होता है। इतनी बात समझ में आई आपको? तो magnifying power with a normal adjustment with relaxed eye, और जब least distance of distinct vision बनती है तो ये फॉर्मूला है minus F O upon U E minus F O upon F E. ये दोनों आपको फिगर क्लियर हो गए, है ना। अब बात करते हैं कि Telescope की लेंथ। तो Telescope की लेंथ देखो इस केस में कितनी होगी। Telescope की लेंथ यहाँ पर हो जाएगी कितनी, एफ ओ का मैग्नीट्यूड प्लस यू ई का मैग्नीट्यूड, ये पूरी लेंथ ना, तो ये एफ ओ लेंथ है और ये यू ई लेंथ है, तो हमने एफ ओ प्लस ये Telescope की लेंथ कही जाएगी। इसको दो तरीके से बोला जाता है, either it can be said as the length of the telescope और it can be sense, said as the length between और the distance between the two lenses, length of the telescope का हो या distance between the objective and eyepiece का हो या distance between the two lenses का हो, ये सब एक ही चीज़ है। इस केस में ये F O plus F E हो जाएगा, है ना, क्योंकि आप देख सकते हैं ये एफ ओ है और ये यू ई जो है तुम्हारी एफ ई हो गया है, तो यहाँ लेंथ ऑफ द ट्यूब आ जाएगा F O plus F E. अब ये जो मैग्नीफिकेशन है आपका यहाँ पे आया है, दोनों केस में मैग्नीफिकेशन देखा आपने, F O upon U F O upon F E, है ना। ये नॉर्मल एडजस्टमेंट पे या जब इमेज इन्फिनिटी फॉर्म होती है और जब इमेज जब डी पे फॉर्म होती है, डिस्टिंक्ट विजन फॉर्म होती है, पच्चीस सेंटीमीटर फॉर्म होती है, तो ये वाला फॉर्मूला। इस फॉर्मूले को एक तरीके से और भी लिख लिखा जाता है, वो focal length of the eyepiece के रिस्पेक्ट में भी लिखा जाता है, वो भी मैं बता देता हूँ आपको। जैसे focal length of eyepiece क्या होगी भाई, one upon F E is equal to one upon V E minus one upon U E, है ना। तो अगर या is equal to one upon F E, अगर फाइनली डी पे बन रहा है तो उस पर डी लिख दीजिए माइनस, चूँकि वो लेफ्ट में बन रहा है, और minus one upon U E जो लेंगे वो तो नेगेटिव होगा, तो नेगेटिव लेंगे तो वो नेगेटिव you ई को आप चाहें तो इसको प्लस लिख सकते हैं, ठीक है। तो इससे हो क्या जाएगा, ये फॉर्मूला मैं one upon F E is equal to minus one upon D plus one upon U E, ये आ जाएगा ना। इसको उधर कर लीजिए तो one upon F E is equal plus one upon D is equal to one upon U E. तो आप क्या कर सकते हैं, अब ये जो आपके पास मैग्नीफिकेशन का फॉर्मूला था minus F O upon U E में, इसको आप लिख लीजिए माइनस एफ ओ और वन अपॉन यू ई, और वन अपॉन यू ई की जगह ये प्लेस कर दीजिए तो ये हो जाएगा minus F O one upon F E plus one upon D, one upon U E की जगह ये लिख लिया हमने, ठीक है। अब एक काम कर सकते हो कि आप एफ ई कॉमन ले लीजिए यहाँ से, तो एफ ई अगर कॉमन ले लेंगे नीचे से तो ये हो जाएगा minus F O upon F E, यहाँ बचेगा वन और वहाँ हो जाएगा एफ ई बाय डी, है ना। समझ में आया? फॉर्मूला कभी-कभी ऐसे भी लिखा जाता है, ऐसे भी आप यूज़ करिए। और वो मैग्नीफिकेशन का formula minus F O upon U E तो है ही आपके पास, है ना। ये दोनों फॉर्मूले आपको भी इस्तेमाल करेंगे जब डी पे बन रहा है। Distance between the eyepiece and objective, जो कहें आप Telescope की लेंथ कहें, वो आई थी F O plus U E, है ना, दोनों का मैग्नीट्यूड लेते हैं।
और इस केस में इन्फिनिटी केस में जब बनती है फाइनल इमेज इन्फिनिटी बनती है, मैग्नीफिकेशन ये होता है, और वो आ जाती है आपकी, क्योंकि वहाँ पर अब वो उसके फोकस पे बन रही होगी ना, तभी तो आई पीस के, तभी तो वो फाइनल इमेज इन्फिनिटी बना रहा है। तो ये लेंथ आप इन्फिनिटी के केस में यूज़ कीजिएगा, ये लेंथ आप लीस्ट डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंग विजन में मैग्नीफाइंग पावर ये या ये यूज़ कीजिए, लेंथ ऑफ द ट्यूब ये यूज़ कीजिए। Some of the cases telescope को हम लोग आसपास की कोई चीज़ देखने के लिए सेट कर लेते हैं, उस तरीके से अपना रैक एंड पिनियन अरेंजमेंट करते हैं। तो अगर ऐसा कहीं होता है, मान लेते हैं हम, मैं एक थोड़ा सा आइडिया देके आपको समझा देता हूँ कि मान लेते हैं आपके पास ये ऑब्जेक्टिव है और कहीं दूर, ये भी ऑब्जेक्ट काफ़ी दूर है लेकिन फिर भी उतना दूर नहीं है, आपने यहाँ के लिए सेट कर लिया। तो यहाँ पर आप जो अपना काम करेंगे, ये इसके लिए ऑब्जेक्ट की लेंथ हो गई, वहाँ तो ऑब्जेक्ट की लेंथ इन्फिनिटी होती थी, ये ऑब्जेक्ट की लेंथ हो गई, ठीक है। तो उसके हिसाब से बाकी चीज़ें वैसे ही होंगी भाई, इसका ये ऐसे आई है ना, इस प्रकार से और ऐसे करते हुए वो सब बाकी सब चीज़ें तो सेम रहेंगी। और फिर यहाँ पे आपकी <clears throat> जो है आई पीस बनेगी और आई पीस के फोकस के अंदर, तो उस हिसाब से वो सब तो अलग चीज़ है, है ना, वो सब की बात नहीं हो रही है। मेन चीज़ ये है कि यहाँ पर आपका ऑब्जेक्ट पास में कहीं सेट कर दिया गया, ऐसे बहुत से क्वेश्चन में। तो उस केस में होता क्या है कि ये जो लेंथ, इसको वी ओ कह देते हैं, ठीक है। वी ओ इसलिए कहा क्योंकि यह फोकस पर नहीं बनेगी, है ना, क्योंकि फोकस तो उस समय होता था, कब होता था फोकस, जब वो इन्फिनिटी पे होता था तो उसको फोकस से बनाती थी। अब तो ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी के इन्फिनिटी पे नहीं है और उसके अरेंजमेंट हमने सेट कर दिया ऑब्जेक्टिव से कि उतने पास की चीज़ों को वो डी पे दिखा रहा है, है ना। हेवनली बॉडीज़ की बजाय हमने, या कि दूर की बहुत दूर की बॉडीज़ की बजाय हमने आसपास में कहीं सेट कर दिया इसको, तो ये स्केल देगा तुमको कि हमने ऑब्जेक्ट की लेंथ इतने पे सेट कर दिया, इतनी स्केल पे सेट कर दिया, यानी उतनी दूर की चीज़ों को ये इमेज बना के दिखा पा रहा होगा। तो उस केस में जो ये लेंस के बीच की डिस्टेंस होती है वो U V O plus U E हो जाती है ना। यहाँ पे V O plus U E आप लिख सकते हैं। वहाँ F O plus U E था, याद करिए यहाँ पे F O plus U E था, यहाँ पे वी ओ इसलिए लिख लिया हमने क्योंकि इस समय ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस के, इमेज की डिस्टेंस ऑब्जेक्टिव के लिए हमने ये वाला फॉर्मूला यूज़ किया। हमें पता है कि ये लेंथ फोकस नहीं है, इसलिए फोकस की बजाय वी ओ लिख रहे हैं ना, इतना ही फ़र्क है और कुछ नहीं। जब क्वेश्चन आएंगे ऐसे तो हम लोग डील करेंगे। अब सवाल ये है यार कि Telescope तो थे हमारे पास, लेकिन दिक्कत ये थी कि जो Telescope के लेंस होते हैं इनमें इनके कर्वेचर की वजह से स्फेरिकल एबरेशन होता है, कहीं पे भी कर्वेचर की वजह से स्फेरिकल एबरेशन होता है, और जो लेंस होते हैं लेंस में, लेंस के मटेरियल की वजह से क्रोमेटिक एबरेशन होता था। क्रोमेटिक एबरेशन क्या होता है, वैसे तो टॉपिक आएगी तो मैं अलग समझाऊंगा आपको। क्रोमेटिक एबरेशन का ये मतलब होता है कि जो दूर से वाइट लाइट या ओपन सनलाइट में आप कोई चीज़ देखते हैं तो वो जो ऑब्जेक्ट से लाइट आ रही होती है वो उसकी इमेज जो है वो थोड़ा सा कलर टाइप की बना देता है, क्योंकि वो डिस्पर्स हो जाती है ना उस तरीके से, तो कलर्ड इमेज आती है, जिसकी वजह से वो थोड़ा सा साफ साफ नहीं आती बल्कि धुंधली सी आती है और उसमें कलर्ड जो है किनारे रहते हैं उसके, तो इसको क्रोमेटिक एबरेशन कहते हैं, है ना। वाइट ऑब्जेक्ट की इमेज को कलर्ड दिखा देना, इसको क्रोमेटिक एबरेशन कहते हैं ना। और स्फेरिकल एबरेशन की बात करेंगे अभी यहाँ पे, जहाँ पे हम लोग समझेंगे पहले। बहरहाल तो इन्होंने क्या किया कि और भी बहुत सी वजह हैं, लेंस बहुत सी लाइट खा लेता है, लेंस जो है थोड़ी सी लाइट की इंटेंसिटी कम हो जाती है, इमेज उतनी चमकदार नहीं बन पाती, उतनी साफ़ नहीं बनती कभी-कभी। तो इस केस के लिए फिर इन्होंने अलग प्रकार के टेलीस्कोप्स यूज़ कीजिए किए, जैसे कि reflecting telescope. तो reflecting telescope की हम लोग अभी चर्चा करेंगे, लेकिन अभी एक Telescope अभी हमारे पास इसी प्रकार का, ये रिफ्रैक्टिंग टाइप Telescope है। अभी जो आपने पढ़ा ये reflecting type telescope है, इससे हम लोगों ने दूर की कॉस्मिक बॉडीज़, हेवनली बॉडीज़ को देखने की कोशिश की, है ना, प्लैनेट्स को देखने की कोशिश की, स्टार्स की, सन की देखने की कोशिश की। अब एक अर्दी ऑब्जेक्ट को, यानी कि अर्थ पे जो ऑब्जेक्ट्स हैं उनको अगर देखना हो मुझे, दूर के ऑब्जेक्ट्स हैं, तो उनको देखने के लिए हमारे पास जो terrestrial telescope होता है, आप थोड़ा सा उसको भी देख लेते हैं, समझ लेते हैं, है ना। और terrestrial telescope भी रिफ्रैक्टिंग टाइप ही होता है, ये भी रिफ्रैक्टिंग टाइप था, वहाँ भी रिफ्रैक्शन ही होगा, वहाँ भी लेंस ही यूज़ होंगे, थोड़ा सा फ़र्क आएगा। वो फ़र्क क्या होगा मैं आपको अगले पेज में दिखाता हूँ। अपना ऑब्जेक्टिव बना लिया, है ना, इस प्रकार से। सबसे पहले ऑब्जेक्टिव बनाएंगे फिर काम करेंगे। देखो यहाँ से अब दूर ऑब्जेक्ट तो अभी भी दूर ही है, तो वहाँ से जो रेज आ रही होंगी वो भाई ऑब्वियस सी बात है पैरेलल ही आ रही होंगी, है ना, इस प्रकार से। तो ऐसे आप दिखा सकते हैं, ये आई यहाँ पे, इसने रिफ्रैक्ट किया होगा और यहाँ से आप ऐसे करते हुए यहाँ पे बना सकते हैं। तो पता चला कि ये थोड़ा ठीक नहीं बना, इसको आप मान लीजिए कि ये ऑप्टिकल सेंटर से ही जा रही है, है ना। मैं दोबारा नहीं बनाऊंगा, पेन से बन गया है। तो ये इमेज बनी है इसकी, ठीक है। अब ये एक और लेंस, इन दो लेंसों के अलावा यानी ऑब्जेक्टिव और आईपीस के अलावा एक लेंस और ये डाल देते हैं बीच में कॉन्वेक्स टाइप, और वो इस हिसाब से डालते हैं कि उस लेंस के टू एफ यानी फोकस के दो गुनी के डिस्टेंस पे, क्योंकि याद है ना ऐसा क्यों करते हैं बताएंगे। तो ऐसा लेंस रखते हैं बीच में कि उसके फोकस के दो गुने, मान लेते हैं ये फोकस है तो इसका टू एफ पर, ये अगर एफ है तो टू एफ पे रखते हैं। तो आपको पता है ना अगर टू एफ पे रखा हो तो इमेज भी उधर टू एफ पे बनती है, सेम साइज़ की बनती है। रियल इन्वर्टेड तो इन्वर्टेड है तो उधर उधर इरेक्ट बना देगा, तो ये ऐसे गई, ठीक है। तो इस प्रकार से हम ऐसे दिखा सकते हैं। और यहाँ से भी एक रे भेज देते हैं ऐसे करते हुए ये, है ना, और ऐसे गई और इस प्रकार से ऑब्जेक्ट बन गया, ये आपका ऑब्जेक्ट बन गया। थोड़ा बड़ा छोटा दिखाई दे रहा होगा लेकिन ये सेम साइज का ही बन रहा है क्योंकि टू एफ पे बन रही है, ये भी टू एफ पे बनेगी, है ना। तो तो यहाँ पर जो इमेज बनी उसने उठा के यहाँ कर दिया। तो और उसके बाद क्या हुआ कि यहाँ पर जो आपका आईपीस है, आईपीस वही काम करेगा जो उसका काम होता है, यानी आईपीस के इस आईपीस के फोकस पे ये इमेज बननी चाहिए। पहले वाले ने यहाँ इमेज बनाई, उस इमेज की इसने यहाँ इमेज बना दी, और फिर आईपीस के अगर फोकस पे ये होगा तो आप जानते हैं आगे क्या होगा। अगर आईपीस के मान लेते हैं फोकस पे है ये, ठीक है, ऐसे कर लेते हैं या फोकस पे है, तो आप जानते हैं फोकस पे होता है तो क्या होता है, एक ऑप्टिकल सेंटर से भेज दीजिए, एक मान लेते हैं फोकस इसका इधर इधर भेज दीजिए, तो इनको अगर आप प्रोड्यूस करेंगे तो आप पाएंगे कि ये इन्फिनिटी पे मीट करेंगे। यहाँ पे आपकी आई होगी, यहाँ पे जो भी आप इमेज देखेंगे है ना, वो आपको जो है खूब अच्छे से दिखाई देगी, रिलैक्स्ड आई से दिखाई देगी। तो ये कौन सा Telescope है? ये Telescope है हमारा, ये भी रिफ्रैक्टिंग टाइप ही है। रिफ्रैक्टिंग टाइप अभी वो भी था जो भी पढ़ा आपने, रिफ्रैक्टिंग टाइप ही है ये। इसको हम लोग टेरेस्ट्रियल कहते हैं। टेरेस्ट्रियल मतलब अपने अर्थ पर जो ऑब्जेक्ट्स हैं उनको देखने के लिए, दूर के ऑब्जेक्ट्स को देखने के लिए ये इस्तेमाल होता है। ठीक है, क्लियर हुआ। तो यहाँ पर जो ट्यूब की लेंथ होती है, देखिए ऐसा है, इतनी लेंथ तो आप जानते हैं क्या है, इतनी लेंथ तो फोकस ऑफ ऑब्जेक्टिव है। अब देखो ये लेंथ, इतनी लेंथ टू एफ है और इतनी लेंथ फिर से टू एफ है जहाँ पे इमेज बन रही है, है ना, और ये लेंथ जो है एफ ही है। तो यहाँ पर अगर पूरे लेंस की लेंथ देखी जाए तो यहाँ पर अगर Telescope की लेंथ देखी जाए तो हो जाएगी F E plus two F plus two F plus F E, F O plus two F plus two F, तो ये कितना हो जाएगा F O plus four F plus F E. तो ये लेंथ आ जाएगी, मैग्नीट्यूड ले लीजिएगा, आपको मैग्नीट्यूड से ही मतलब है, है ना। तो ये लेंथ आपकी आ गई। तो बस यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि बीच में एक लेंस और डाल देते हैं इनके बीच में, और वो सीधी इमेज बना के आपको दिखा देगा इससे, है ना। बेनिफिट आपको यही होगा कि इसकी उल्टी इमेज है। देखिए ऐसा इसलिए ज़रूरत पड़ा यहाँ पे क्योंकि टेरेस्ट्रियल पे कोई ऑब्जेक्ट अगर आप देखेंगे, जो पिछला, आखिर हर चीज़ का कोई ना कोई यूज़ होता है। क्या ज़रूरत पड़ गई इसको? इसका काम केवल यही हुआ ना कि इसने सीधी उल्टी इमेज की सीधी इमेज बना दी, और सीधी इमेज तो आपको इन्फिनिटी पे दिखाई दे जाएगी अच्छे से, दूर पे आप कहीं पे इमेज दिखाई दे जाएगी, है ना। देखिए पिछले वाले Telescope से जो हम लोग काम कर रहे थे, हम लोग उससे क्या कर रहे थे, what we are doing with that telescope. हम लोग हेवनली बॉडीज़ देखते हैं दूर के, ज़्यादातर वो बॉडीज़ दूर होती हैं, गोल शेप या गोल साइज़ की होती हैं, स्फेरिकल। तो अगर सीधी दिख रही हैं, उल्टी दिख रही हैं, तो आप फ़र्क महसूस नहीं कर सकते, है ना। सीधी चंद्रमा अगर उल्टा दिख रहा है, सीधा दिख रहा है, तो कैसे आप पता करेंगे, उतना खास फ़र्क नहीं पता चलेगा। चंद्रमा आपको गोल दिखाई दे रहा है, गोल ही दिखाई देगा। लेकिन अगर टेरेस्ट्रियल पे कोई चीज़ देख रहे हो तो उसको सीधा देखोगे तभी उसको साफ साफ देख पाओगे, समझ पाओगे। तो इसलिए उसकी सीधी इमेज बने, क्योंकि यहाँ का सीधा उल्टा तो अलग होगा। टेरेस्ट्रियल पे कोई भी चीज़ अगर आप देखें, दूसरे बहुत दूर से किसी बिल्डिंग का देख रहे हैं तो बिल्डिंग उल्टी नज़र आए ना आए, इसलिए हमने ये सिस्टम बना दिया कि बिल्डिंग हमको सीधी नज़र आए। तो पास के ऑब्जेक्ट को सीधा देखने के लिए हम लोग इस प्रकार का अरेंजमेंट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप डिसएडवांटेज देखिए, पहली बात तो ट्यूब की लेंथ जो है, Telescope की लेंथ बहुत बड़ी हो गई, इज इट नॉट।
तो जितनी बल्कि हो जाएगी तो वो एक प्रकार का जो है उसकी साइज़ में फ़र्क आ रहा है। दूसरा चीज़ ये है कि एक लेंस तुमने और डाल दिया, यही कुछ ना कुछ क्रोमेटिक एब्रेशन क्रिएट करता है, अब ये और आ गया क्रिएट करने के लिए, यानी और इमेज थोड़ी सी धुंधली हो सकती है। दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ पर लाइट को काफ़ी हद तक घटा ले जाएंगे ये लोग, क्योंकि सब कुछ ना कुछ लाइट को इधर उधर डाइवर्ट कर देते हैं, कुछ एब्जॉर्ब कर लेते हैं, तो कहीं ना कहीं जो लाइट आपकी है उसकी इंटेंसिटी को बहुत घटा देते हैं ये सब, है ना। तो यही सब इसके डिसएडवांटेजेस हैं। तो आप लिख सकते हैं what is the disadvantage we are having, है ना। You can see first of all the very disadvantages. First drawback क्या है, ड्रॉबैक आप इसको कायदे से लिखिएगा, मैं आपको समझा दे रहा हूँ, is the size, size is too large, है ना, टू लार्ज। सेकेंड बहुत बड़ा ड्रॉबैक ये है कि एक्स्ट्रा जो रिफ्लेक्शन हो रहा है ना surface of the erecting lens, intensity is also decreased, intensity is also decreased. तो you know the reason as well, this size, यहाँ पे लेंस डालने की वजह से साइज बड़ी हो गई। रही बात इसके मैग्नीफिकेशन की, तो यार वो टेंशन ना लो, जो मैग्नीफिकेशन अभी तक आपका आया था ना इन्फिनिटी पे, रिलैक्स्ड आई पे, नॉर्मल एडजस्टमेंट पे, F O upon F E, बस वही लगाना, केवल मैग्नीट्यूड की बात हो रही है ना, केवल मैग्नीट्यूड डाल देना। इसकी को चाहो तो F O upon F E one plus F E upon D भी लिख सकते हैं आप, है ना। ये दोनों जो है इसके लिए काम आएगा। अब हम लोग क्या देखने जा रहे हैं, reflecting telescope, reflecting telescope, telescope. हम लोग इसका सेटअप समझ लेते हैं। हमारे पास दो प्रकार के होते हैं, एक होता है न्यूटोनियन और दूसरा हमारे पास है कैसेग्रेन। तो हम लोग पहला न्यूटोनियन देखते हैं, न्यूटन क्या है। इसमें ऐसा है कि एक ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव जो हमारा होता है कॉन्केव मिरर होता है। मैं यहाँ बनाता हूँ, ये हमारा कॉन्केव मिरर है, ये ऑब्जेक्टिव है। दूर से इन्फिनिटी से लाइट आ रही है, तो इन्फिनिटी से लाइट हम दूर से इन्फिनिटी ऐसे लाइट लेके आ रहे हैं, ठीक। ये लाइट यहाँ से टकरा कर ऐसे चली जाती ना, ऐसे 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 चली जाती, यहाँ से टकराती तो ऐसे ऐसे चली जाती, यहाँ कहीं मीट करती इस जगह पे। लेकिन इसके बीच में हम लोग एक मिरर लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं? मिरर। ए इस प्रकार का मिरर लगा देते हैं, प्लेन मिरर। तो ये होता क्या है कि लाइट इससे जब टकराती है, है ना, लाइट इससे जब टकराती है तो यहाँ पे नॉर्मल खींच के आप चाहे तो रिफ्लेक्शन बना सकते हैं। तो यहाँ पर एक प्रकार का एक इस तरीके से रिफ्लेक्ट कर दिया उसने इस लाइट को। अब जो यहाँ से टकराई होगी, ये देखिए ऐसे, तो यहाँ पे नॉर्मल खींचेंगे तो ये ऐसे रिफ्लेक्ट हुई होगी, है ना। तो इस प्रकार से अगर रिफ्लेक्शन हम लोग करेंगे तो पाएंगे कि यहाँ इमेज कहीं पे बन रही होगी, ठीक है। इस प्रकार से रेज निकल रही हैं। तो यहाँ पे अगर अपनी आई पीस रख दें तो आई पीस से हम देख पाएंगे कि कैसी इमेज बन रही है। तो ये तरीका हो गया, ये ये कॉन्केव मिरर है ना, इसको कॉन्केव मिरर कह दीजिए, ये ऑब्जेक्टिव तुम्हारा था।
ठीक है, तो ये बात समझ में आई है ना। तो अब इसके एडवांटेज क्या है वो हम लोग बाद में देखेंगे, पहले हम दूसरा वाला भी आपको बता दें, कैसाग्रेन वाला, जो कि ज़्यादा यूज़ होता है, ज़्यादा आजकल वही यूज़ में है। यहाँ पे इन्होंने एक पैराबॉइडल मिरर ले लिया इस प्रकार का। पहले तो ये सेटअप है और ये है तुम्हारा मिरर, ये ऐसा, जो कि बीच में एक छोटा सा इसका छेद होता है, इस प्रकार का सेटअप। ये शेप जो है ये सर्कुलर नहीं है, पैराबॉइडल है, याद रखिए ना। पैराबोला समझते हो ना, ये पैराबोला होता है, ऐसे हो, ऐसे हो, ऐसे हो, ऐसे हो, ये सब पैराबोला है, ठीक। अब दूर से लाइट आ रही है, इस प्रकार से आप लाइट दूर से आने वाली को डाल दीजिए इस प्रकार से, ठीक है। और ये लाइट अगर ये नहीं होता तो यहाँ टकरा कर ऐसे जाती, कैसे जाती भाई, ऐसे चली जाती हैं, ऐसे ऐसे, इसको भी ऐसे भेज दीजिए ऐसे करके, है ना, ऐसे। लेकिन यहाँ पर एक कॉन्वेक्स मिरर लगा होता है, क्या लगा होता है, कॉन्वेक्स मिरर, ऐसे कॉन्वेक्स मिरर लगा हुआ है। तो लाइट यहाँ टकराएगी तो इसके बाद ये ए ऐसे चली गई और यहाँ टकराने के बाद ये ऐसे चली गई। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इमेज फॉर्मेशन हो रहा है, है ना। यहाँ पे आप ऐसे आगे प्रोड्यूस कर दीजिए इस प्रकार से, यहाँ पे आई पीस पड़ा हुआ है ये ऐसे, ठीक। तो ये, ये आपका पैराबॉइडल मिरर है, paraboloidal objective mirror, objective mirror, ये आपकी आई पीस है, ठीक। और ये पैरेलल रेज आ रही हैं, पैरेलल रेज, और ये सेकेंडरी मिरर है, इसको आप सेकेंडरी मिरर कह सकते हैं, सेकेंडरी। ये इसका मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला हो गया जब least distance of distinct vision पे बनी, और इन्फिनिटी पे अगर इमेज बनती है तो फॉर्मूला ये वाला होगा, ठीक है। तो इस प्रकार सारे फॉर्मूले हमारे पास आ गए हैं। अब हम लोग को ये देखना है कि रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप्स किस हिसाब से बेहतर होते हैं, किस लिहाज से बेहतर हैं, in which manner are these I mean really better with respect to refracting type telescopes. देखिए सबसे पहला तो इसमें जो एडवांटेज आता है वो ये है कि इमेज बहुत ब्राइट बनती है, ठीक है। बात यह है कि इसका अच्छा खासा एपरेचर होता है, एपरेचर बड़ा है तो काफ़ी लाइट को गैदर करेगा, ज़्यादा लाइट होगी तो, और चूँकि रिफ्लेक्टिंग टाइप है तो कोई एब्जॉर्ब तो कर नहीं रहा, कोई रिफ्रैक्ट तो हो नहीं रही है, तो लाइट को एब्जॉर्ब भी नहीं कर रहा है, तो काफ़ी लाइट आपको मिल रही है, है ना। वहाँ पे पचास लेंस लगे होते थे, इसकी वजह से लाइट एब्जॉर्ब भी होती थी, बहुत बेकार बेकार हो जाती थी। तो इस प्रकार के लेंस, सॉरी, इस प्रकार के Telescope से आप बहुत डिस्टेंस का स्टार्स को भी देख सकते हैं, दूर जो नॉर्मली नहीं, कम लाइट की वजह से पॉसिबल थे वो। तो पहला एडवांटेज क्या मिल रहा है कि लार्ज एपरेचर है इसका, लार्ज एपरेचर है ना, हाई गैदरिंग पावर है इसकी, हाई गैदरिंग पावर।
ठीक है, absorbs less light, absorbs less light, ठीक है, तो दूर के ऑब्जेक्ट को देख सकती है। दूसरा ये है कि चूंकि इसमें मिरर यूज़ हो रहा है, तो मिरर यूज़ होने की वजह से एपरेचर ही बड़ा है, तो उसकी हाई रेजोल्यूशन पावर है, रेजोल्यूशन भी काफ़ी हाई है, यानी कि बहुत दूर की चीज़ों को साफ-साफ दिखा सकता है, तो हाई रेजोल्यूशन पावर है उसके पास, ठीक है। थर्ड, यहाँ पे लेंस तो यूज़ नहीं हो रहा, तो क्रोमेटिक एबरेशन की बात ही ख़त्म हो गई, जो कलर्ड ब्राइट लाइट की कलर्ड इमेज आती थी, तो आप ये देख सकते हैं कि इसमें क्रोमेटिक एबरेशन, क्रोमेटिक एबरेशन से भी छुट्टी मिल गई आपको, है ना, एबरेशन। वैसे ये टॉपिक अलग से बताऊंगा अभी मैं, ठीक है। और देखते हैं इसमें ये पैराबोइडल शेप बना दिया हमने। स्फेरिकल शेप में जो होता है, स्फेरिकल शेप मिरर की ये दिक्कत होती है कि उसमें स्फेरिकल एबरेशन हो सकते हैं। स्फेरिकल एबरेशन, स्फेरिकल एबरेशन क्या है? एबरेशन एक प्रकार की सही इमेज फॉर्म ना कर पाने को ही कहेंगे एबरेशन। स्फेरिकल की मतलब उसकी स्फेरिकल शेप की वजह से एबरेशन होता है, जिसकी वजह से जो पास के जो होते हैं ना, ये मैं आपको समझा देता हूँ, जो पास के होते हैं रेज उनको तो फोकस कर ले जाइए, दूर की रेज जो होती है वो सही फोकस नहीं हो पाती। तो पॉइंट इमेज की इमेज आपको पॉइंट नहीं दिखाई देती, ब्लर्ड इमेज दिखाई देती है ना, धुंधली सी दिखाई देती है। तो स्फेरिकल एबरेशन को कैसे दूर किया? पैराबोल, पैराबोइडल शेप लेके, है ना, is reduced by paraboloidal shape, है ना। तो आप देख सकते हैं ये सब एडवांटेज आपको मिल रहे हैं, इस वजह से reflecting type telescope काफ़ी बेटर माना जाता है। मैं आपको रिजॉल्विंग पावर समझाने जा रहा हूँ ऑफ ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट। क्या बताने जा रहा हूँ मैं? रिजॉल्विंग पावर मैं यहीं कर देता हूँ, some place we are having over here. Resolving power of optical instrument, resolving power of optical instrument. दो बहुत दूर के ऑब्जेक्ट को सेपरेट दिखा सके। दूर के ऑब्जेक्ट मतलब देखिए जनरली होता क्या है यार, बहुत दूर के ऑब्जेक्ट जो होते हैं उनको साफ-साफ देखना बड़ा मुश्किल होता है, ठीक है। इसकी कई वजह हैं। पहली वजह तो ये है कि लाइट का वेव नेचर, लाइट के वेव नेचर की वजह से वो धब्बे के रूप में दिखाई देते हैं, है ना, डिफ्रैक्शन हो जाता है, जिसकी वजह से दूर के ऑब्जेक्ट जो है वो साफ पॉइंट ना दिखाई दे के धब्बे दिखते हैं। अगर आपको डिस्टेंस स्टार या डिस्टेंस प्लेनेट का देखें अगर आप वास्तविक, तो ये डिफ्रैक्शन की वजह से, because of light wave nature की वजह से ऐसा होता है। बहरहाल हम लोग ये कह रहे हैं कि दूर के ऑब्जेक्ट, मान लो दो दूर के ऑब्जेक्ट हैं और कोई इंस्ट्रूमेंट है यहाँ पे, इन दोनों को अलग-अलग जितना दूर से ये देख पा रहा है, अगर एक इंस्ट्रूमेंट इतनी दूरी से देख पा रहा है, दूसरा इंस्ट्रूमेंट यहाँ से नहीं देख पा रहा, वो और कम से देख पा रहा है, पता चला एक और अच्छा इंस्ट्रूमेंट है वो और ज़्यादा दूर से भी इन दोनों को साफ देख पा रहा है। इसको ऐसे समझ सकते हैं, मान लो तुम्हें कोई चीज़ देखनी है, दो डंडे रखे हुए हैं, तुम काले काले डंडे ले लो उनको और मान लेते हैं कुछ दूरी पे आप उनको रख दीजिए, पास पास में एकदम दो सेंटीमीटर की दूर पे रख दीजिए। अब तुम दूर दूरी बढ़ाते जाओ तो तुम पाओगे, क्योंकि तुम्हारी आँख भी तो एक प्रकार का ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट ही है ना, जरा देखते हैं कि कितना साफ देख पाती है ये। आप डिस्टेंस बढ़ाते जाएंगे तो आप पाएंगे कि एक ऐसी मौका आएगा कि आपको वो दोनों एक ही नज़र आने लगेंगे। तो वहाँ पर आपकी आई की वो क्षमता ख़त्म हो गई कि दोनों को सेपरेटली देख सकें अलग अलग, ठीक है। तो किसी भी इंस्ट्रूमेंट की जो पावर होती है रिजॉल्विंग, कि दोनों को अलग अलग देखें, यही उसकी रिजॉल्विंग पावर कही जाती है। आई होप ये बात समझ में आ रही है। आप इस डेफिनेशन लिखिए, the power power of an optical instrument, optical instrument to produce, to produce distinctly, distinctly separate images, separate images, images of two close objects is called, क्या क्या है, is called the resolving power, is called the resolving power of that instrument, of that instrument, ठीक है। अब होता क्या है, जितना आप दूर ऑब्जेक्ट से, मान लेते हैं ऑब्जेक्ट यहाँ पे, आप यहाँ पे आप हैं या इंस्ट्रूमेंट है, तो देखिए ये जो एंगल है, आप जितना दूर जाएंगे आप पाएंगे कि ये एंगल उतना छोटा होता जाएगा, है ना, ये एंगल उतना छोटा होता जाएगा। और जितने आप पास होंगे उतना बड़ा होगा। यहाँ पे आप होंगे तो आप पर एंगल और बड़ा होगा, यहाँ पे होंगे तो आप पर एंगल और छोटा होगा। आप समझ सकते हो ना, ऐसा मान लीजिए ये ऑब्जेक्ट है, यहाँ पे है तो ये एंगल नज़र आ रहा है, यहाँ पे है तो आप ये एंगल नज़र आ रहा है। जितना दूर आप जाएंगे तो ये आप पर जो विजुअल एंगल है ये छोटा होता जा रहा है, है ना, उतना छोटा आप पर सबटेंड कर रहा है। तो हम लोग की आई की जो लिमिट हम लोग देखिए जनरली वो एक डिग्री का साठवां हिस्सा तक हम लोग देख पाते हैं, यानी कि वन अपॉन सिक्सटी डिग्री हम लोग लगभग लगभग हमारी आई की रिजॉल्विंग लिमिट है, यानी इतना एंगल जब हमारे एंगल सबटेंड करती है तो भी हम उसको सेपरेट देख लेते हैं, इसके बाद नहीं देख पाते, ठीक है। अब हम लोग एक नए टर्म की बात करेंगे जिसको कहते हैं limit of resolution. ये limit of resolution क्या है, मैं पेज पलट देता हूँ। limit of resolution का मतलब ये है, limit of resolution, limit of resolution, resolution. अब limit of resolution का मतलब क्या है कि मान लेते हैं कि आप यहाँ पे हैं, आप हैं या इंस्ट्रूमेंट है आपका ऑप्टिकल जो भी है, चाहे वो Telescope है या कुछ भी है, किसी दूरी पर इसको दो ऑब्जेक्ट देखने हैं, तो ऑब्वियस सी बात है अगर ये इतनी दूरी पे हैं इनको देख लेता है, और कम दूरी पे रखे हैं मतलब ज़्यादा दूरी है देख पा रहा है, कम दूरी किया अभी भी देख ले रहा है, अभी भी देख ले रहा है। एक ऐसी दूरी आएगी जिस समय ये दोनों को सेपरेटली देख तो लेगा, लेकिन इसके बाद अगर दूरी और कम करोगे ना तो ये नहीं देख पाएगा। तो यही डिस्टेंस limit of resolution कहलाएगा। The minimum distance between the two objects so that they can be seen separately. जितनी छोटी होगी limit of resolution, कहा जाता है कि उस इंस्ट्रूमेंट का रिजॉल्विंग पावर उतना तगड़ा है, उतना बड़ा है। भाई सीधी सी बात है, जितना तगड़ा इंस्ट्रूमेंट है, जितनी अच्छी रिजॉल्विंग पावर है, इसका मतलब उतने पास तक दोनों करीब रखें तब भी वो देख लेता है। यानी जितनी कम दूरी तक वो दोनों को सेपरेटली देखने सकने की क्षमता जो है, तो डी जितना छोटा होगा वो, अगर डी जितना छोटा है, डी का मतलब इस डिस्टेंस पर वो दोनों ऑब्जेक्ट सेपरेटली दिखाई दे रहे हों। ये मैं ये एक फॉर्मूला लिख रहा हूँ, limit of resolution जो होती है ये किस बात पे डिपेंड करती है, ये प्रोपोर्शनल होती है जो लाइट हम लोग यूज़ कर रहे हैं देखने के लिए उसकी वेवलेंथ अपॉन हमारा ऑब्जेक्टिव, हमारे ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट का है, चाहे वो Telescope हो, उसका डायमीटर कितना है। यानी जितना छोटा डायमीटर होगा उसका limit of resolution उतना तगड़ा होगा, है ना। सीधी सी बात है, जितने मोटे लेंस होंगे उनकी भाई पावर भी ज़्यादा होगी, और जितनी बड़ी वेवलेंथ होगी उतना ज़्यादा, जितनी बड़ी वेवलेंथ की हम लोग लाइट यूज़ करेंगे उतना ज़्यादा, अ, उस बॉडी का limit of resolution होगा, ठीक है। और limit of resolution जो होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है रिजॉल्विंग पावर के, यानी ऐसे लिख सकते हैं ये रिजॉल्विंग पावर, क्योंकि आप जानते हैं रिजॉल्विंग पावर का मतलब क्या होता है, रिजॉल्विंग पावर है inversely proportional of limit of resolution, तो limit of resolution, तो आप चाहें तो इसके टर्म्स में लिखेंगे तो ये डी बाई लैम्डा हो जाएगा। यानी रिजॉल्विंग पावर के टर्म्स में देखा जाए तो हम ये कह सकते हैं जितना अधिक डायमीटर होगा, जितना अधिक हमारा ऑब्जेक्टिव बड़ा होगा, उतना अधिक उसकी रिजॉल्विंग पावर होगी, और जितनी छोटी वेवलेंथ हम लोग यूज़ करेंगे उतनी अधिक हमारी रिजॉल्विंग पावर होगी। I hope ये बात समझ में आ रहा है ना। जो लाइट हम लोग यूज़ कर रहे हैं उसकी वेवलेंथ जितनी छोटी हो और जो हम लोग ऑब्जेक्टिव का ले रहे हैं उसका डायमीटर जितना बड़ा हो, तो हमारी रिजॉल्विंग पावर बड़ी होगी। फॉर्मूला खोलते हैं तो ये आ जाता है तुम्हारा 1.22 लैम्डा अपॉन डी। मैं ये वाले फॉर्मूले की बात कर रहा हूँ, है ना, लैम्डा अपॉन डी रेडियंस। तो ये हमारी limit of resolution है, ठीक है। आइए बात समझ में आ गई कि जो हम लोग अपने ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट की limit of resolution देखते हैं वो हम लोग एंगल पे देखते हैं। तो ये कितना एंगल हमारे आँख पर सबटेंड कर रहा है उसका फॉर्मूला है, है ना, जो एंगल हमारे आँख पर सबटेंड कर रहा है, ठीक है, या जो एंगल हमारे इंस्ट्रूमेंट पर सबटेंड कर रहा है, ठीक। अब होता क्या है कि जनरली हम लोग वाइट लाइट में सारा काम करते हैं, तो लैम्डा तो वाइट लाइट का नहीं चेंज हो सकता, तो हम लोग कम से कम ऑब्जेक्टिव का जो लेंस हम लोग ले रहे हैं उसी को बड़ा अपर्चर का बनाकर हम लोग हाई रिजॉल्विंग पावर वाला बना लेते हैं उसको, है ना, ये हम लोग कर सकते हैं। तो Telescope, तो Telescope के हिसाब से आप समझ लीजिए, Telescope का limit of resolution जो होता है सीधे डिपेंड करता है उस एंगल पर जो एंगल वो डिस्टेंस ऑब्जेक्ट आपकी आई पर बना रहे हैं जो पास में रखे हैं, यानी जो पास पास में है, रखे मतलब इन का रखे हुए हैं, वो दोनों पास पास हैं। आप बहुत दूर से देखेंगे दो स्टार आपको पास पास नज़र आ रहे हैं, भले ही वो लाइट ईयर सेपरेटेड हो, लेकिन वो पास पास नज़र आ रहे हैं, तो वो सेपरेटली आपकी आंख पर कितना एंगल सबटेंड कर रहे हैं, यही आपकी उस इंस्ट्रूमेंट की रिजॉल्विंग पावर कही जाएगी। ठीक है, ये बात समझ में आई आपको? और ये डिपेंड करता है उस एंगल पे जो वो एंगल आपकी आंख पर सबटेंड कर रहे हैं। ठीक है, तो limit of resolution telescope का इस हिसाब से दिया है। रिजॉल्विंग पावर समझ में आया, रिजॉल्विंग पावर और limit of resolution आपस में इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। ये बात समझ में आई आपको? तो that is limit of resolution 1.22 lambda upon D होता है। तो limit of resolution जितनी कम होगी रिजॉल्विंग पावर उतना ज़्यादा होगा। और limit of resolution किस पर डिपेंड कर रही है? स्पेस पे। अब वेवलेंथ तो आप चेंज नहीं कर सकते क्योंकि वाइट लाइट पे क्या कंट्रोल है आपका, दिन में ही आपको सारे काम करने, दिन में देखना है आपको या कभी भी देखना है आपको, जान लिया हम लोग वाइट लाइट में करना है तो उसको आप चेंज नहीं कर सकते। तो चेंज क्या कर सकते हो, डी को। तो ऑब्जेक्टिव बड़े एपरेचर का लो तो उसकी limit of resolution कम होगी, डी बड़ा लोगे तो ये कम होगी, और ये कम होगी तो पावर ज़्यादा होगी। ठीक है, अब अगले में हम लोग, अगला लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि उसमें हम लोग क्वेश्चंस करने वाले Telescope के, वो उससे आपको चीज़ें और अच्छे से क्लियर होंगी। So stay connected.